प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को वायनाड का दौरा किया। प्रधानमंत्री केरल के भूस्खलन प्रभावित इलाके में पहुंचे। उन्होंने चूरमाला में पैदल चलकर आपदा से हुए नुकसान का पूरा आंकलन किया। अधिकारियों ने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कन्नूर हवाई अड्डे से वायुसेना के हेलीकॉप्टर के जरिए वायनाड पहुंचे। 30 जुलाई को बड़े पैमाने पर हुए भूस्खलन की घटनाओं में प्रभावित चूरमाला क्षेत्र में उन्होंने पैदल चलकर नुकसान का पूरा आंकलन किया। इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय वायुसेना के हेलीकॉप्टर से भूस्खलन प्रभावित चरलमाला मुंडक और पचरी मटम का हवाई सर्वे किया। अधिकारियों के मुताबिक हवाई सर्वे के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हेलीकॉप्टर कल्पे में एसकेएमजे विद्यालय में उतरा। यहां से वो सड़क मार्ग से चरलमाला के लिए रवाना हुए। चरलमाला में सेना ने आपदा के बाद राहत और बचाव कार्यों में मदद के लिए 90 फुट लंबा बेली ब्रिज बनाया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नुकसान का जायजा लेते हुए इस पुल से पैदल गुजरे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बचाव कर्मियों, राज्य के मुख्य सचिव वी वेणु और जिले के अधिकारियों से बातचीत की। फिर पैदल ही पत्थरों और मलबे से भरे क्षेत्र का सर्वेक्षण किया। इस दौरान केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान, मुख्यमंत्री पिनराई विजयन और केंद्रीय पर्यटन व पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस राज्य मंत्री सुरेश गोपी भी उनके साथ में मौजूद थे। अधिकारियों ने बताया कि हवाई सर्वेक्षण में उन्होंने भूस्खलन के केंद्र बिंदु को देखा जो इरुनज्जी पूजा नदी के उद्गम स्थल पर है। उन्होंने पंचूली मटम मुंडक और चूरमाला के सबसे अधिक प्रभावी क्षेत्रों का जायजा लिया। वायनाड से चूरमाला के बीच प्रधानमंत्री के काफिले के मार्ग पर सैकड़ों लोग उनकी झलक पाने के लिए सड़कों के किनारे पर खड़े दिखे। केरल के वायनाड जिले में 30 जुलाई को बड़े पैमाने पर हुई खनन की घटनाओं में 226 लोगों की मौत हो गई थी। क्षेत्र में कई लोग अभी लापता हैं। प्रधानमंत्री ने 30 जुलाई को त्रासदी की सूचना मिलते ही बैठक बुलाई थी। उन्होंने एनडीआरएफ, सेना, वायुसेना और नौसेना को राहत एवं बचाव कार्य में लगाने का निर्देश दे दिया था। सेना के तीनों अंगों और केंद्रीय बलों के साथ साथ अग्निशमन और सिविल डिफेंस के 1200 से अधिक कर्मी मौके पर राहत एवं बचाव कार्य में लगा दिए गए थे। सेना ने वायनाड में प्रभावी क्षेत्र में 190 फुट का वैली फुट शीघ्रता से स्थापित किया। आवागमन के लिए सुचारू रूप से बनाया गया। इससे राहत कार्य के लिए एम्बुलेंस और भारी मशीनरी का आवागमन संभव हो सका था। आप ये चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बाकी की खबरों के लिए देखते रहिए khabarwala24 न्यूज़।